हलो एव्रिवान वेल्कम टू और न्यू टॉपिक आज का जो टॉपिक है वो है प्रकॉशन्स फॉर लोडिंग अनलोडिंग वीकल ठीक है वीकल को कैसे लोड और अनलोड करते हैं जैसे कोई सामन उसमें जा रहा है उसकी लोडिंग कैसे करेंगे और उसकी अनलोडिंग कैसे इसके लिए भी safety maintain करनी होती है ऐसा नहीं है कि हम कैसे भी सामान प्रटक दें और वो चला जाएगा और फिर उसे उठा लें ऐसा नहीं होता है ठीक है तो हमें precautions कुछ लेने होते हैं सबसे पहले तो हमें कोई भी vehicle को overload नहीं करना है ठीक है हमें इस तरीके से vehicle को जो सामान है वो उस तरीके से रखना है कि सारा well maintained रहे और ऐसा ना हो कि थोड़ा सा भी उसमें जैसे कोई break लगे तो सारा का सारा सामान ऐसे निकल के ऊपर आ जाए ठीक है तो यह सारी चीज़ें हमें उसमें देखनी है हमें यह भी सारी चीज़े से चाथ करनी होंगे कि हम किस तरीके का सामान उसमें लोड कर रहे हैं ओवर्नोड हमें कभी भी विकल को नहीं करना है हमें safe place safe place मतब safe तरीके से सारे सामान को adjust करना सारे समवन को उसमें रखना है ठीक है और हमें ये भी ध्यान रखना है कि loading और unload loading करते वक्त जो भी area है वो clear होना चाहिए उसके overhead में तो उसके उपर cables नहीं लगी होने चाहिए कोई pipeline नहीं होने चाहिए कोई dangerous करते हैं तो यह सारी चीज़े हमें चैक करनी होंगी तो सबसे पहले यही है कि आपका किस तरीके का material उसमें जा रहा है जो भी material है उसे पहले ठीक से रखना है ऐसा ना हो कि वीकल पर जड़ा भी प्रेक लगाया जाए कुछ भी तो पीच्छे का सामन आगया जाए ठीक है साथी overload उसे नहीं करना है बिल्कुल भी और हमें यह भी चैक करना है जब भी हम उसे unload करेंगे उसका सारा सामन नीचे उतारेंगे तो साथ में उपर कोई overhead cables नहीं होनी चाहिए ठीक है ठीक है नेक्स हम बात करेंगे देखिए जो भी vehicle है उसका जो design है वो कैसा है construction कैसा उस vehicle का क्या वो जादा कैसे capacity का वो लोड बेर कर पाएगा वो heavy load weight जो भी है weight कैसा बेर कर पाएगा mobile equipment है forklift है तो उसके according हमें उसे load देना होगा ऐसा नहीं बहुत सारा सामान हो और अपने उस पर रख दिया तो इस तरीके से काम नहीं चलेगा उसकी length height width कितना है vehicle पर वो adjust हो रहा है या नहीं ऐसा तो नहीं आ रखना है ऐसा नहीं होना चाहिए कि आदा सामन बाहर निकल रहा है तो जिससे कि पीछा वाला अगर कोई आ रहा हो पीछे से और वो उसकी गाड़ी तेज हो तो उसी को चोट लग जाए तो इस तरीके से हमें बचना है चीक है इस तरीके से हमें basic requirement check करनी होगी जब भी हम उ जा रही है या कुछ भी है तो किस तरीके से ले जाएंगे तो हमें उसके लिए भी safety maintain करनी हो नेक्स्ट यह देखिए इस image में क्या हो रहा है जो वीकल है उससे जादा बाहर सामान में करना है पीचे से फॉर्कलिफ उसको ले जा रही है गलत है यह ऐसा नहीं करना है हमें इ एक्सिदेंट होना बिल्कुल पॉसिबल है 101 पॉसिबल है हमें एक्सिदेंट्स रोकने हैं और यहां पर हमें ऐसे हमें एक्सिदेंट्स रोकने हैं पर काम भी करना है पर काम हमें इस तरीके से नहीं करना है तो हमें काम जो करना है वो बिल्कुल केर रहा है हमें जल्दबा को लोड कर दिया गया तो उसे अनलोड करेंगे जब वो जगा पहुंच जाएगा तो लोडिंग करते वक्त ही हमें यह सारी चीजों को ध्यान रखना होगा कि हम किस तरीके से से सेफ रख सकते हैं उसका जो भी रूटीन है फिर उसके बाद हमें एक वीकल रूट अगर बनाना चाहें तो हम इस तरीके से वीकल रूट भी बना सकते हैं कि उसके फुटवे कैसा है मतलब क्या उसके टायर्स वगरा ठीक से हैं सामान जो भी उसमें रखा गया उसका लोड बेर हो पा रहा है कोई भी जादा सामान एक्स्टर रखा तो नहीं गया इस तरीके सा में एक चेक हमें इस तरीके से नहीं करने हैं हमें प्रॉपर सेटी बंटे रखनी है हमें उतना ही लोड उसमें करना है देना है उतना ही सामान उसमें जाना चाहिए जितना वो लोड बेयर कर सकता है अधर्वाइस हमें एक्स्टा माटेरियल उसमें नहीं रखना है हमें यह भी चाहिक करना है वीकल जो है वो ठीक से वेल मेंटेंड है मतलब उसके ब्रेक वगेर तो वह वजन उन पर आ तो वह सारी चीज़ा हमें चाहक करने होंगे जिससे कि हम होने वाले एक्सिडेंट से आगे बच सके तो यह प्रकॉशन्स में इतना ही आएगा इसके वीकल प्रकॉशन्स में लोडिंग और अन्लोडिंग में यह मैंने आज आपको वैसे तो कंस्रॉक्शन सेफ्टी का टॉटिक है पर यह हर जगा काम आएगा आ है किकि इंडस्ट्रीज में भी होते हैं वीकल्स आह सामान आता है बाहर से यह चीजों उसमें भी होती हैं तो मैंने आज ही आपको बताया, precautions बताया थोड़ी से, so thank you.